एक कुकृत, आज एक कुकृत जिहादी आतंकी VIKAS DUBE का जो ENCOUNTER हुआ है, उस ENCOUNTER पे लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। और यह जो सवाल खड़ा हो रहा है, यह सवाल खड़ा करने वाला चाहे SOCIAL MEDIA हो, चाहे बच, जो है बड़े टीवी चैनल के लोग हों, चाहे पत्रकार हों, जो भी लोग हों, आज चारों तरफ एक बड़ा सवाल खड़ा किया जा रहा है कि आखिर VIKAS DUBE का जो ENCOUNTER हुआ है, यह पूरी तरीके से बिल्कुल गलत ENCOUNTER हुआ है। मैं भी ये कहता हूं कि VIKAS DUBE का ENCOUNTER जो हुआ है, ऐसा ENCOUNTER नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसकी गिरफ्तारी हुई थी, वह अपने आप को सरेंडर किया था, लेकिन सरेंडर होने के बाद उसके सीने में चार गोली मारी गई। आखिर मैं ये पूछना चाहता हूं कि वो जो चार चार गोलियां मारी गई, VIKAS DUBE के सीने में क्यों मारी गई? उसके सीने में गोली इसलिए मारी गई कि जो सत्ता चलाने वाले लोग हैं, जो मेन आतंकी हैं, जो सत्ता चलाने वाले लोग हैं, जो खनन माफिया को पनाह देने वाले लोग हैं, अपराधियों को पनाह देने वाले लोग हैं, आतंकियों को पनाह देने वाले लोग हैं, हमारे जवानों की शहादत पे राजनीति करने वाले लोग हैं, उनका जो भी राज था वह VIKAS DUBE के सीने में दफन था, इसलिए उसके सीने में गोली मारी गई। तो सवाल लाजमी है, ये उठता है कि जो आदमी सरेंडर कर दिया, सरेंडर होने के बावजूद उसको मारना चाहिए गोली। मैं ये कहता हूं कि गोली मार दिया जाता, लेकिन यही गोली उसको दस दिन बाद भी मारी जा सकती थी। पेशी पर आते समय जाते समय जैसे लोगों ने कहा कि पुलिस ने बदला ले लिया, पुलिस के मन में गुस्सा था और पुलिस ने बदला ले लिया। मैं ये पूछना चाहता हूं कि अगर पुलिस में गुस्सा था, पुलिस बदला ले लिया, तो ये अपराध नहीं है। लेकिन जब यही गांव में जब किसी भी गरीब आदमी की इज्जत और आबरू लूटी जाती है, जब किसी गरीब की बेटी की इज्जत लूटी जाती है और जब वो उसका कत्ल कर देता है तो उसको जेल भेज दिया जाता है तीन सौ दो के मुलजिम बना करके। आखिर क्यों? अगर ऐसा है कि उसकी हत्या जायज है तो गांवों के अंदर अगर कोई भी रेपिस्ट अगर रेप करता है किसी बहन बेटी की, तो उसका भी सर कलम कर देना चाहिए। तब तो कहा जाता है कि कानून है, कानून हाथ में मत लो, अदालत है। मैं ये मानता हूं कि VIKAS DUBE जैसे लोगों का ENCOUNTER होना चाहिए, उसको मारा जाना चाहिए, लेकिन सवाल यह भी बनता है कि आखिर वह VIKAS DUBE जिसको कि एक आतंकी बनाने में, उसको पाल पोस कर उसको दूध पिलाने में जिनका था, कम से कम वह भी तो खुलासा होना चाहिए, वह भी लोगों के सामने आना चाहिए कि आखिर VIKAS DUBE को इतना खूंखार आतंकी बनाने में किन किन लोगों का हाथ था, उनके भी गले का फांस बनना चाहिए। क्योंकि जो हमारे ये दर्जनों सिपाही मारे गए हैं, जिन्होंने शहादत दिया है, जिनको गोली मारी गई है, उनके परिवार के लोगों से एक सवाल पूछते हैं लोग कि आखिर इस VIKas DUBE ही दोषी नहीं है, इस VIKas DUBE के जो पालनहार थे, जो इसके खेवनहार थे, वे लोग भी दोषी थे, तो आखिर वे क्यों रह गए? इसीलिए VIKas DUBE के सीधे सीने में गोली मारी गई। आज सवाल ये खड़ा होता है कि वही VIKas DUBE जो चिल्ला चिल्ला के कहता है महाकालेश्वर उज्जैन में कि मैं VIKas DUBE हूं, KANPUR वाला VIKas DUBE हूं, मुझे गिरफ्तार करो, उसकी गिरफ्तारी होती है, उसके बाद पुलिस लाके उसका ENCOUNTER कर देती है। तो यही मीडिया के लोग चारों तरफ आप देख लीजिए, चारों तरफ तांडव मच रहा है कि VIKas DUBE की हत्या कर दिया, पुलिस ने बिल्कुल गलत किया है, ऐसा नहीं होना चाहिए, आखिर अदालतें क्यों बनी हैं, यही तमाम सवाल उठ रहे हैं। लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूं कि ये लोग कहाँ थे जब आज से छह महीने पहले, आज से छह महीने पहले बृजलाल मौर्य की हत्या कर दी गई थी पुलिस कस्टडी में बदायूं के अंदर। उस समय जो है एक भी सामंतवादी, एक भी मनुवादी व्यक्ति ने कभी पोस्ट नहीं किया था कि आखिर बृजलाल मौर्य की हत्या क्यों कर दी गई। पुलिस ने जो कुछ किया गलत किया, और ये मीडिया जो भाड़ मीडिया है, जो भड़वागिरी कर रही है, जो दल्लागिरी कर रही है, जो पत्तल चाट रही है, इसने भी कभी सवाल नहीं उठाया कि बृजलाल मौर्य की हत्या क्यों कर दी गई। रामजी मिश्रा का आप लोगों ने नाम सुना होगा भदोही के अंदर, उसको भी पुलिस ने पीट पीट के मार दिया, एक बार भी सवाल खड़ा नहीं हुआ कि आखिर उसकी हत्या क्यों कर दी गई। आपने झांसी के अंदर देखा होगा कि जिस तरीके से पुष्पेंद्र यादव के सीधे जो है भेजे में गोली मारी गई थी, उसकी बीबी नवविवाहिता, उसकी बीबी जो है रो रही थी, उसके हाथ की मेहंदी तक नहीं छूटी थी, विलाप कर रही थी वो, अपने पति का अंतिम बार वो दर्शन भी नहीं कर पाई थी। यही पुलिस है कि यही पुलिस वालों ने जो है उसकी लाश को जो है आग के हवाले कर दिया गया, कर दिया था। एक भी मनु मीडिया, एक भी सामंती मीडिया, एक भी भड़वागिरी करने वाला पत्रकार ने एक मेन खबर नहीं चलाई थी। और न तो आज जो विधवा विलाप कर रहे हैं, जो VIKas DUBE जैसे हत्यारे पर विधवा विलाप कर रहे हैं, कभी किसी ने ये फ-, एक पोस्ट नहीं किया था कि आखिर पुष्पेंद्र यादव की हत्या क्यों कर दी गई, और अगर पुलिस ने उसकी हत्या की है तो बिल्कुल गलत है, एक भी आदमी ने पोस्ट नहीं किया था। अभी तक जितने भी साथी देख रहे हैं, मैं सभी साथियों से एक बार गुजारिश करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को फटाफट शेयर करते रहें और लोगों को जोड़ते रहें। और आज कम से कम आप लोग, कम से कम आप लोग आज 5000 लोगों को जोड़ने की जिम्मेदारी आप लोगों की है, क्योंकि आज ये जो मीडिया है भड़वागिरी करने वाली, और आज जो ये मनुवादी जो पुलिसकर्मी हैं कि हमारे ही पुलिसकर्मी मारे गए हैं और हमारे ही पुलिसकर्मी जो है उन लोगों को, उस माफियाओं को बचा रहे हैं जो VIKAS BUDE जैसे लोगों को पालनहार थे। और आज पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर जो ENCOUNTER हुए हैं, फेक ENCOUNTER हुए हैं, इन ENCOUNTER पे कोई आदमी सवाल नहीं उठाया, लेकिन एक खूंखार आतंकवादी जब मारा गया तो उस पर सवाल उठ रहे हैं और सवाल उठने भी चाहिए। मैं ये पूछ रहा हूं कि जब सारा काम यही पुलिस करेगी और यही पुलिस वाले जाति देखकर अपराधी तय करते हैं आज, और ये पुलिस नहीं तय करती है, पुलिस का भी दोष नहीं है, इसमें ऊपर से दोष है, सत्ता में बैठे लोगों का दोष है कि ये लोग जाति पूछकर अपराधी तय करते हैं और जाति पूछ करके उनको फैसला सुनाया जाता है कि कौन अपराधी है कौन अपराधी नहीं है। मैं ये पूछना चाहता हूं, जितने भी साथी देख रहे हैं, मैं सभी साथियों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग एक बार इस वीडियो को क्लिक करें और जैसे ही वीडियो को क्लिक करेंगे आप देखेंगे बाएं साइड में नीचे जो है शेयर लिखा हुआ है, नीचे व्हाइट कलर में शेयर लिखा हुआ है। वीडियो को पहले क्लिक करेंगे और वहां लिखा हुआ है, जैसे ही उसको दबाएंगे सीधे राइट साइड में आप देखेंगे तो वहां एक मुंडी बनी है और लिखा होगा the group, और उसी मुंडी पे क्लिक करें। वो मुंडी किसकी है? अंधभक्त, गंधभक्त, गोबर भक्त। और उसी मुंडी को क्लिक करें और उसको ग्रुपों में शेयर करते चले जाएं, वॉच पार्टी चलाते जाएं, शेयर करें, टाइमलाइन पे शेयर करें, मैसेंजर पे शेयर करें, लोगों को जो है जोड़ते जाएं। आज जिस तरीके से जब आपने देखा होगा कि यही जो है राकेश निषाद बांदा के अंदर यह सामंतवादियों के होटल पे काम करता था, थाली धोता था, जूठन धोने का काम करता था, लेकिन जब उसके बेटी की शादी करीब आई, बेटी की, तो उसने उनसे बोला कि हमारा हिसाब करके हमको पैसा दे दो, जो भी हमारा डेढ़ लाख दो लाख बनता है। तीन साल काम किया था, लेकिन उसके बाद उसका जो है पैर पकड़ के फाड़ के फेंक दिया गया। लेकिन कोई भी सामंतवादी एक पोस्ट नहीं किया, एक भी पोस्ट नहीं किया कि आखिर जो है सामंतवादियों ने क्यों निषादों की हत्या कर दी। यही आपने देखा होगा नेहा निषाद जौनपुर के अंदर एक नाबालिग बच्ची का ये सामंतवादी लोग रेप करते हैं और उसकी हत्या भी कर देते हैं, लेकिन केवल निषाद लोग पोस्ट करते हैं, बाकी कोई पोस्ट नहीं करता है। शर्म आनी चाहिए, चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। और जब एक VIKAS BUDE की जब हत्या हुई तो पूरे प्रदेश के अंदर से सारे लोग हाय तौबा हाय तौबा हाय तौबा, केवल मीडिया के कारण, मीडिया के कारण जो है सारे लोग हाय तौबा हाय तौबा कर रहे हैं। जितने साथी देख रहे हैं, मैं सभी साथियों से गुजारिश करूंगा कि अगर आप लोग दो हज़ार लोगों को अगर जोड़ पाएंगे तब ये वीडियो आगे मैं बढ़ाऊंगा, नहीं तो ये वीडियो यहीं पे खत्म कर दूंगा। आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग अपनी अपनी टाइमलाइन पे शेयर करते जाएं, आप लोग अपनी अपनी टाइमलाइन पे शेयर करें और दो हज़ार लोगों को जोड़िए। अगर नहीं जोड़ पाएंगे तो ये वीडियो खलास।
जितने भी साथी देख रहे हैं, मैं सभी साथियों से गुजारिश करूंगा, क्योंकि मेरी जो है वीडियो पर आधा से ज़्यादा तो ये गंध भक्त आते हैं, गोबर भक्त आते हैं। बाकी जो क्रांतिकारी साथी हैं, मैं क्रांतिकारी साथियों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग इसको जो है टाइमलाइन पे शेयर करके और लोगों को जोड़ते जाएं। जितना अधिक से अधिक आप लोगों को जोड़ेंगे उतना अधिक से अधिक लोग जागरूक होंगे, क्योंकि आज का ये टाइम है कि आप लोगों को, आप देख लीजिए कि आपके आसपास किसी की हैसियत नहीं है कि कोई भाजपा के खिलाफ एक तो पोस्ट डाल दे। अगर पोस्ट डालता होगा ना तो तीन लोग जब उसको धमकी देते हैं तो पोस्ट उड़ा के वो किनारे हो जाता है। और उसके बाद ये करते क्या है फेसबुक पर, आज फला नेता के बेटे का जन्मदिन है उसको डाल दिए जन्मदिन की हार्दिक बधाई। उसके बाद क्या करते हैं, फला नेता की आज सालगिरह है, उसकी चौदहवीं सालगिरह की बहुत बहुत हार्दिक बधाई। और उसके बाद क्या करते हैं, फला मित्र के जन्मदिन की बधाई। इससे ज़्यादा आजकल लोग फेसबुक पे कुछ नहीं कर पा रहे हैं। अपना डाटा जो मिलता है, जो फेसबुक एक प्लेटफार्म मिला है, उसका भी प्रयोग लोग नहीं कर पा रहे हैं। उसका प्रयोग वो लोग कर रहे हैं जो एक खूंखार आतंकी की मौत पर इतना ज़्यादा ट्रेंड कर रहे हैं, इतनी पोस्ट चला रहे हैं कि आज मीडिया भी जो है हाय तौबा कर रही है। यही मीडिया के लोग हैं, ये कहते हैं कि जब काफिला चल रहा था तो हमारा काफिला 20 मिनट के लिए रोक दिया गया था। वहां से वीडियो वायरल होता है कि अरे VIKAS DUBE तो लंगड़ा था, वो कैसे भाग सकता था, उसको कैसे गोली मार दिया गया। तमाम सवाल खड़े होते हैं जो सवाल खड़े होने चाहिए, लेकिन ये सवाल केवल VIKAS DUBE पर ही क्यों खड़े होते हैं? ये सवाल पुष्पेंद्र यादव पे क्यों नहीं खड़े हुए? ये सवाल जितेंद्र यादव जिम ट्रेनर जो नोएडा में था उस पर यह सवाल क्यों नहीं खड़ा हुआ? ये सवाल अनामिका यादव की जब हत्या हुई तो उस पर क्यों नहीं खड़ा हुआ? ये सवाल जब पिंटू पटेल को जब पीट पीट के मार दिया गया तो उस पर क्यों नहीं खड़ा हुआ? ये सवाल प्रतापगढ़ में जब पटेलों की हत्या हुई, उनके घर जला दिए गए, उनके मवेशी जला दिए गए, तो ये सवाल उन पर क्यों नहीं खड़ा हुआ? ये सवाल जो है बृजलाल मौर्य पे क्यों नहीं खड़ा हुआ जब वो मार दिया गया, पुलिस कस्टडी में पीट पीट के मार दिया गया। और अब तक पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर पचास हजार हत्याएं हुई हैं, पचास हजार हत्याएं हुई है, पचास हजार लोगों को गोली मारा गया है, तो उस पर सवाल क्यों नहीं खड़ा हुआ? ये केवल VIKAS DUBE पर ही सवाल क्यों खड़ा होता है? यानी कि यह है कि मनु मीडिया जो है ये देखती है कि मनु स्मृति कहाँ है, और मनु स्मृति के आधार पे ये लोग खबर तय करते हैं, और मनु स्मृति के आधार पर ये लोग व्यक्ति तय करते हैं, अपराध तय करते हैं, सजा तय करते हैं। आखिर अगर यही पुष्पेंद्र यादव की जब हत्या हुई थी जिसके ऊपर एक भी मुकदमा नहीं लिखा गया था, तब ये सामंतवादी लोग एक भी पोस्ट नहीं किए थे और न तो ये मीडिया के लोग एक भी खबर दिखाए थे। जब हम लोग 40 आदमी जेल चले गए थे वहां विरोध प्रदर्शन में, तो एक छोटी सी पट्टी चल रही थी नीचे, खबर की छोटी सी पट्टी चल रही थी।
लेकिन आज मैं देख रहा हूं चारों तरफ हाय VIKAS DUBE को क्यों मार दिया गया, हाय VIKAS DUBE को क्यों मार दिया गया, अरे हाय VIKAS DUBE को क्यों मार दिया गया। अरे मैं ये पूछता हूं कि अगर यही चीज जितने भी ओबीसी के लोग हैं, जितने भी पिछड़े लोग हैं, जितने भी गरीब लोग हैं, अगर यही लोग अगर खबर चलाए होते, SOCIAL MEDIA को ट्रेंड कराए होते, व्हाट्सएप पे ट्रेंड कराए होते और जो है ट्विटर पे ट्रेंड कराए होते, तो आज तुम्हारी भी हत्या नहीं होती। लेकिन जो तुम क्या करते हो कि जब एक भी अपराधी मरता है, एक भी सामंती मरता है, तो तुम्हारा SOCIAL MEDIA चालू हो जाता है, हाय तौबा हाय तौबा तुम करते हो। तुम महामूर्ख आदमी हो, महाचूतिया लोग हो तुम लोग, महाचूतिया महामूर्ख नहीं होते तो तुम्हारे भी आस पड़ोस में डेली लोग कितने लोगों की हत्याएं होती हैं, कितने लोग मरते हैं, लेकिन कभी तुम लोग खबर नहीं बनाते हो, कभी पोस्ट नहीं करते हो, सिवाय जन्मदिन के, सिर्फ जन्मदिन, सिर्फ बर्थडे, सिर्फ सालगिरह। अरे कभी तुमने सवाल पूछने की कोशिश की कि आखिर जो VIKAS DUBE पर मीडिया रो रही है, तो जब ये झांसी के अंदर पुष्पेंद्र यादव मरा तो मीडिया क्यों नहीं रोई? जिसकी बीबी की हाथों की मेहंदी भी नहीं छूटी थी, अब विलाप कर रही थी, उसका रुदन देख के अच्छे अच्छे लोगों का हृदय द्रवित हो जाता था। लेकिन ये सामंतवादियों का दिल द्रवित नहीं हुआ। ये सामंतवादी लोग उस दरोगा के पक्ष में खड़े रहे जिसने सीधे सीधे घुसखोर, चोर, दलाल, हत्यारे पर हत्यारा जो है गोली चलाने वाले के पक्ष में ये लोग खड़े रहे और यहां तक कि भाजपा के चार चार मंत्री भी खड़े रहे, पूरी भाजपा सरकार खड़ी रही और एक कहती रही कि वो खनन माफिया था जिसके ऊपर एक भी मुकदमा नहीं लिखा था। यही बृजलाल मौर्य बदायूं के अंदर जब जेल में उसको ठोक दिया गया तो एक भी आदमी जो है कोई पोस्ट नहीं किया सिवाय मौर्य के। जब निषादों की हत्या होती है, बिंदों की हत्या होती है, तो सिर्फ बिंद निषाद उस पर जो है पोस्ट करते हैं, बाकी कोई नहीं करता। ये लोग चाहते हैं कि तुम आपस में बटे रहो और ये अपना शासन करते रहें। आखिर क्या कारण है कि ये मीडिया के लोग कभी खबर नहीं बनाते हैं? ये खबर बनाएंगे कब? जब कोई सामंतवादी, कोई पूंजीवादी, कोई बाथ टब में दारू पी के अगर डूब के मर जाए तो वो खबर बन जाती है। आज पूरे देश के अंदर, पूरे देश के अंदर गरीब आदमी मर रहा है, कोई कैंसर से मर रहा है, कोई शुगर से मर रहा है, कोई ब्लड प्रेशर से मर रहा है, कोई कुपोषण से मर रहा है, कोई भूख से मर रहा है, कोई खबर नहीं बनती है। लेकिन अमिताभ बच्चन को कोरोना हो गया तो पूरी मेन स्ट्रीम मीडिया पे चल रहा है कि अरे बिग बी को हुआ कोरोना, बिग बी को हुआ कोरोना, बिग बी को हुआ कोरोना। सारे लोग अब तुम्हारे पोस्टों पर भी वही पड़ रहा है कि बिग बी को हुआ कोरोना। और आज देश के अंदर तुम्हारा रोजगार छीन लिया गया, तुम्हें पकौड़ा तलने के लिए छोड़ दिया गया, तुम्हें जो है तुम्हारी खेती छीन ली गई, तुम्हारी जमीन छीन लिया गया, तुम्हें जो है पैदल दो दो हजार किलोमीटर चला दिया गया, तुम ट्रकों से आए कि पैदल आए कि लड़के आए कि मर के आए, कोई तुम्हें दिखाई नहीं दिया। लेकिन तुम्हारा पोस्ट जो है न तो बिग, बिग बी ने तुम्हारा पोस्ट डाला था क्या?
कि क्यों मजदूर पैदल जा रहे हैं। बिग बी ने तुम्हारा पोस्ट कभी नहीं डाला था, लेकिन तुम क्या कर रहे हो? हाय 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 हाय, बिग बी को जो है कोरोना हो गया, ईश्वर उनके जो है जल्द जल्द स्वस्थ करे। क्या कभी ये लोग चाहते हैं कि तुम भी स्वस्थ हो जाओ? मैं ये नहीं कहता हूं कि पोस्ट मत डालो, डालो, वो जल्दी स्वस्थ हो जाएं, लेकिन कभी ये तुम्हारे बारे में भी सोचे, तुम्हारे लिए भी पोस्ट डालते हैं या तुम्हारे लिए भी कभी आवाज बनते हैं? तो तुम मूर्ख हो, महामूर्ख हो, तुम्हारी मूर्खों की टोली है। अभी तक जितने भी साथी देख रहे हैं, 2000 के आसपास लोग जुड़ चुके हैं। मैं आप लोगों से एक बार गुजारिश करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को एक बार ग्रुपों में शेयर कर दें। शेयर कैसे करना है ये आप एक बार तुरंत जाएं, इस वीडियो को सबसे पहले वीडियो को क्लिक करें और जैसे वीडियो को क्लिक करेंगे नीचे आप देखेंगे तो व्हाइट कलर में शेयर का ऑप्शन लिखा होगा, बिल्कुल नीचे बाएं साइड में देखेंगे तो शेयर लिखा होगा और शेयर को जैसे क्लिक करेंगे वैसे देखेंगे दाहिने तरफ लिख के आ जाएगा शेयर टू ग्रुप, या पीले पीले कलर में या नीला कलर में, दो कलर में लिख के आएगा। और जैसे ही आएगा उसको उस ग्रुप को क्लिक करेंगे, ग्रुप आ जाएंगे, ग्रुपों में शेयर करते रहें, टाइमलाइन पे शेयर करते रहें, वॉच पार्टी में शेयर करते रहें और लोगों को यह पहुंचाने का काम करें कि आज जो डाटा डाल, डाल के लोग मूर्खतापूर्ण काम कर रहे हैं, ये मूर्खता उनकी खत्म हो। अपने हक और अधिकार की बात करें, ये गरीबों की बात करें, किसानों की बात करें, मजदूरों की बात करें, रोजगार की बात करें। ये पकौड़ा तलने से काम नहीं चलेगा। ये तुम्हें जो है हिंदुस्तान और पाकिस्तान का खौफ दिखाएंगे और खुद कहेंगे तुम पकौड़ा तलो और तुम्हारा पैसा क्या करेंगे, पीएम केयर फंड में डालेंगे और पीएम केयर फंड में डाल के ये ऐश करेंगे। तुम्हें कहेंगे कि तुम चाइना का सामान मत खरीदो और ये खुद चाइना को टेंडर देंगे, चाइना को ठेका देंगे और चाइना से कमीशन लेंगे। तुम्हें कहेंगे कि पाकिस्तान से बहुत डर है, पाकिस्तान का नाम मत लेना, और खुद चले जाएंगे पाकिस्तान में बिरयानी खाएंगे और नवाज शरीफ की माँ के जो है पैर छुएंगे और तुम्हें मूर्ख बनाएंगे। तो आज ये समय है कि तुम सचेत हो जाओ। जो तुम्हारे लिए नहीं है तुम उसके लिए मत खड़े हो, जो तुम्हारे लिए खड़ा होता है तुम उसके लिए खड़े हो जाओ। आज VIKAS DUBE की हत्या पर पूरी मीडिया खड़ी है, लेकिन कभी जब किसी ओबीसी की, पिछड़े की, दलित की, माइनॉरिटी की अगर हत्या होती है तो कोई खबर नहीं बनती है। आज आप देख लो कि जिस तरीके से जिस तरीके से ये फेक ENCOUNTER किया गया VIKAS DUBE का, बिल्कुल निंदनीय है, लेकिन आखिर और तो ENCOUNTER हुए हैं फेक। आज आप देख लीजिए कि एक अर्नब गोस्वामी चैनल चलाता है, वो महादल्ला, महाचूतिया, महाबेवकूफ आदमी है। वो क्या कह रहा था कि जेएनयू जो है, जेएनयू में नक्सली पैदा होते हैं और जेएनयू जो है टैक्स पेयर के पैसे से चलता है, इसको खत्म कर देना चाहिए। तो मैं ये पूछना चाहता हूं अर्नब गोस्वामी से कि अर्नब गोस्वामी क्या सवाल पूछेगा कि जब पुलिस ही किसी को पकड़ के ENCOUNTER कर दे रही है तो ये अदालत जो टैक्स पेयर के पैसे से चल रही है, इसके अंदर जो जज बैठे हैं, जो ढाई ढाई लाख रुपए सैलरी ले रहे हैं, गाड़ी ले रहे हैं, बंगला ले रहे हैं, नौकर ले रहे हैं, सारी व्यवस्थाएं ले रहे हैं, तो ये काहे के लिए हैं? इसको भी खत्म हो जाना चाहिए।
जब फैसला पुलिस ही करेगी तो अदालत की क्या जरूरत है इस देश में? अदालत क्या कर रही है? अदालत केवल इसके लिए है कि किसान अगर किसान जमीन के लिए लड़े और उसका मुकदमा लगा दो, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, वो लगा रहे। बाप लड़े, बेटा लड़े, नाती लड़े, पोता लड़े, एक केस को चार पीढ़ी लड़े, क्या इसके लिए अदालत है? इसके लिए इनको ढाई लाख रुपए दिया जाता है, इसके लिए इन्हें करोड़ों रुपए लिया जा, दिया जाता है। या तुम्हारा जब आरक्षण खत्म होता है उसके लिए है अदालत? तुम्हारे आरक्षण का कोई लेके चले जाएगा, पीआईएल दाखिल कर देगा कि आरक्षण खत्म होना, क्या उसके लिए? जब अपराधियों को सीधे ठोका जाएगा, सीधे मारा जाएगा, तो ये खत्म हो जाना चाहिए। अगर जैसे जेएनयू को खत्म करने की बात होती है कि जेएनयू को खत्म कर देना चाहिए, तो आज अदालतें, अदालतों की क्या जरूरत है? अगर पुलिस किसी को पकड़ेगी और सीधा ENCOUNTER कर देगी, सीधा ठोक देगी, तो अगर पुलिस सीधा किसी को ठोक देगी तो फिर ये अदालतों की जरूरत क्या है? देश के अंदर ये जजों की जरूरत क्या है? इतना पैसा ले रहे हैं, देश का पैसा बर्बाद हो रहा है। आखिर इनकी जरूरत भी तो है। अगर इनकी जरूरत है तो किसी भी, आखिर पकड़ा तो गया था ना वो आतंकी मसूद अजहर पकड़ा गया था, उसको क्यों छोड़ने चले गए थे? आखिर उसका ENCOUNTER क्यों नहीं हो गया? क्यों छोड़ा गया उसको? कंधार ले जाके किसने छोड़ा? यही भाजपाइयों ने छोड़ा था, कंधार में ले जाके चार चार आतंकवादी। यही जो मुंबई का जो टेरर अटैक हुआ था, जिसका मास्टरमाइंड जो पकड़े गए थे, जिसको फांसी हुई, पांच साल जेल में रखा गया, करोड़ों रुपए उसके पीछे खर्च किया गया, उसका डायरेक्ट पुलिस ENCOUNTER क्यों नहीं कर दी? क्यों अदालत में गया वो? क्योंकि अदालत की जरूरत थी। लेकिन आज तो अदालत की जरूरत नहीं है, तो अदालत को खत्म कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। और वैसे भी जो है कई जजेज बोले हैं, काटजू जी ने भी बोला है, काटजू ने भी बोला था कि आज जो अदालत है ये अदालत गरीबों के लिए नहीं बनी है, ये अमीरों के लिए बनी है। क्योंकि आज हाई कोर्ट में जाना हो तो पचास हजार रुपए, अगर पचास हजार रुपए का वकील अगर आप हायर कर सकते हो तो आप हाई कोर्ट जाओ। तो गरीब आदमी के पास पचास हजार कहाँ है कि वो पचास हजार का वकील हायर करेगा फिर हाई कोर्ट जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के लिए तो बात ही अलग है, वहां दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पचास लाख, एक करोड़ रुपए में आपको वकील हायर करना पड़ेगा, तब आपका जो है वहां केस दायर होगा। तो अगर मैं ये कहता हूं तो गरीबों के लिए अदालत तो वैसे भी नहीं थी, गरीबों के पक्ष में फैसला तो वैसे भी नहीं आना है, जब वकील ही नहीं है तो फैसला कहां से आएगा। लेकिन आज ये जो बड़े माफिया हैं, अगर इनको पकड़ा गया, इनको गोली मार दिया गया, तो इनको पालने वाले जो और हजारों लोग हैं, एक VIKAS DUBE अकेले जो है चालीस चालीस लोगों की हत्याएं नहीं, सौ सौ लोगों की जो हत्याएं किया VIKAS DUBE, तो वो अकेले नहीं था, बहुत बड़ा राज था। और सौ सौ हत्याएं करके जो आदमी खुला घूम रहा है तो खुला ऐसे नहीं घूम रहा है, उसको संरक्षण प्राप्त है, राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है। और जब राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है तो उसको राजनीतिक संरक्षण देने वाले लोगों को भी जेल में होना चाहिए।
लेकिन सीधे उसके सीने में गोली मार दी गई। उसके सीने में गोली इसलिए मार दी गई कि बहुत बड़े बड़े राज उसके सीने में दफन थे और सीने में गोली मार दी गई इसीलिए कि वो राज उसी जगह दफन हो जाए जहां गोली लगी है।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।